Gaddibaaz में एक बार फिर आप सबका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपको अपना vlogging setup जिससे मैं वीडियो शूट करता हूँ उसके बारे में बताने वाला हूँ। पिछले काफ़ी टाइम से मेरे काफ़ी सारे वीडियोस पे मुझे कमेंट्स आ रहे थे जिसमें मेरा जो vlogging setup है उससे रिलेटेड काफ़ी सारे सवाल पूछे जा रहे थे। तो आज के वीडियो में मैं उन सभी सवालों के जवाब आपको देने वाला हूँ। सबसे पहले शुरू करते हैं कैमरे से। ये है GoPro Hero 7, ये मेरा प्राइमरी vlogging कैमरा है। वैसे ये जो कैमरा है ये एक्चुअली में एक एक्शन कैमरा है, लेकिन मैं because ये मेरे रिक्वायरमेंट्स में पूरी तरीके से फिट बैठता है इसलिए मैं इसको vlogging के लिए यूज़ करता हूँ। मेरे स्टार्टिंग से लेके अब तक आपने जितने भी ट्रैवल व्लॉग्स देखे हैं उसमें 80 से 90% फुटेज आपको इसी कैमरे का मिलेगा। इस कैमरे के प्रोज एंड कॉन्स के बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा, लेकिन सबसे पहले मेरा जो पूरा vlogging setup है इसको असेंबल करते हैं। Vlogging setup में दो चीज़ें होती है, पहला होता है ये कैमरा, दूसरा होता है माइक। ये है रोड का वीडियो माइक गो। Gopro में अगर आप माइक को कनेक्ट करना चाहते हैं तो ये डायरेक्टली कनेक्ट नहीं होता है, उसके लिए आपको यूज़ करना पड़ता है एक अडाप्टर। ये है GoPro का अडाप्टर। और ये जो तीनों चीज़ें हैं, कैमरा, माइक और अडाप्टर, इसको हम एक साथ असेंबल करते हैं Ulanzi के इस हाउसिंग केस में। तो ये जो सारी चीज़ें सेटअप में लगती हैं, मैं सबसे पहले आपको इनको असेंबल करके दिखाता हूँ। ये है Ulanzi का केस। सबसे पहले ये जो कैमरा है ये गया सीधा केस के अंदर। इसके बाद ये जो अडाप्टर है ये गया हमारे केस के अंदर। उसके बाद ये हमने फिट किया अपना माइक। ये हो गया हमारा माइक कैमरा से कनेक्ट। और आखिरी में इसमें हम लगाएंगे अपना Gorilla Tripod. तो ये हो गया हमारा vlogging setup तैयार। जब मैं शूट करता हूँ तो मैं दो माइक्स यूज़ करता हूँ। पहला तो है ये रोड का माइक, दूसरा है बोया का ये लेवेलियर माइक। ये सेम माइक इस वक्त मेरे कॉलर में भी प्लग्ड है। लेवेलियर माइक्स ऑडियो क्वालिटी के हिसाब से बेस्ट माने जाते हैं, लेकिन लेवेलियर माइक्स में एक डिसएडवांटेज ये है कि ये जिसके शर्ट में वायर्ड अप रहता है उसी कैरेक्टर की आवाज़ ये ज़्यादा अच्छे से लेगा। अगर आपके वीडियो में एक से ज़्यादा कैरेक्टर्स हैं तो ये माइक उतना इफेक्टिव नहीं होता है। जब मैं किसी साइट पर जाके शूट कर रहा होता हूँ या ट्रैक करके किसी पर्टिकुलर जगह पर पहुँच रहा होता हूँ तो इस तरीके से ये जो vlogging setup है ये हमेशा मेरे हाथ में रहता है, ताकि जब भी कोई मूवमेंट ऐसा लगे जो मुझे कैप्चर करना है उस वक्त मैं इंस्टेंटली कैमरे को चालू कर पाऊँ। जब मेरे वीडियो में एक से ज़्यादा कैरेक्टर्स होते हैं तब मैं इस रोड के माइक को यूज़ करता हूँ। अगर मैं अकेले बात करता रहता हूँ तो तब मैं इस लेवेलियर माइक को प्रेफर करता हूँ। वैसे ये जो माइक है ये हमेशा कैमरे से कनेक्टेड रहता है, लेकिन ये जो लेवेलियर माइक है ये हमेशा मेरी शर्ट में प्लग्ड रहता है। अभी ये जो कैमरा है अभी ये इससे कनेक्टेड है। अभी आपको दिख रही होगी ये वायरिंग यहाँ पर लटक रही है क्योंकि ये इससे कनेक्ट करती है। इसकी जो वायरिंग है मैं हमेशा अपने फ्रंट पॉकेट में ऐसे रखता हूँ, और जब इन दोनों कैमरेज में स्विच करना होता है तो मैंने ये निकाला। अब ये जो कनेक्टिंग वायर है ये अभी जिस कैमरे से मैं शूट कर रहा हूँ उसमें गया, शायद इसमें आवाज़ थोड़ी कम हो जाएगी ये जब मैं निकालूंगा।
उसके बाद इसमें गया और फिर शुरू हो गए। तो इस तरीके से इन दोनों माइक्स के बीच डिपेंडिंग अपॉन the situation मैं स्विच करता रहता हूँ। तो ये है मेरा पूरा बेसिक vlogging setup. ये जो दो माइक्स के बारे में मैंने आपको बताया, बोया का लेवेलियर माइक और रोड का वीडियो माइक गो, इसके अलावा मेरे पास दो माइक्स और हैं। इन फ्यूचर मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा जिसमें मैं इन चारों माइक्स को कंपेयर करूंगा, बट अभी हाल फिलहाल के लिए मैं आपको इसी सेटअप के बारे में बताता हूँ। अब आते हैं ये जो पूरा सेटअप है इसकी कॉस्टिंग पे। इस पूरे सेटअप में Gopro का कैमरा, Ulanzi का केस, रोड का माइक, अडाप्टर, Gorilla Tripod और बोया का लेवेलियर माइक, ये जो पूरा सेटअप आपको पड़ता है इसकी आज की डेट में टोटल जो कॉस्टिंग है ये अराउंड फोर्टी थाउजेंड का आपको पड़ता है। मैंने अलग अलग टाइम पे ये सारी चीज़ें खरीदी थी, तब प्राइस डिफरेंट थी। ये जो कॉस्टिंग मैं आपको बता रहा हूँ ये आज के टाइम की प्राइस है। अब बात करते हैं इस कैमरे के प्रोज एंड कॉन्स की। हर कैमरे में कुछ फीचर्स होते हैं जो काफ़ी अच्छे होते हैं और कुछ फीचर्स होते हैं जो उस कैमरे में नहीं होते, जो अगर होते तो और ज़्यादा अच्छा होता। तो सबसे पहले बात करते हैं इस कैमरे के प्रोज की। इस कैमरे के बारे में सबसे जो स्ट्राइकिंग चीज़ है वो इसका कॉम्पैक्ट साइज़ और इसका लाइट वेट। ये जो कैमरा है इसका जो नेट वेट है ये है 115 ग्राम्स। जब इस कैमरे को हम इस पूरे सेटअप में असेंबल करते हैं तो ये जो पूरा पूरा सेटअप है ये इसका टोटल वेट हो जाता है लगभग 550 ग्राम्स, यानी लगभग आधा किलो। मेरे पास कैनन का एक M50 mirrorless camera भी है, इसी कैमरे से मैं इस वक्त अभी शूट कर रहा हूँ। ये जो कैमरा है, जब इस कैमरे को मैं इस पूरे सेटअप में असेंबल करता हूँ तो इसका जो टोटल वेट आता है वो आता है लगभग 1350 ग्राम्स, यानी कि ये जो सेटअप है Gopro का उससे लगभग तीन गुना। vlogging करते वक्त आपको कई बार आपका ये जो सेटअप है इसको इस तरीके के पोज में आपको कई बार बहुत देर तक पकड़ के रखना पड़ता है और आपका ये जो सेटअप है ये जितना ज़्यादा भारी होगा उतना ज़्यादा आपके हाथ के जॉइंट्स पे प्रेशर आएगा और आप उतनी जल्दी थकेंगे। मेरे लिए पर्सनली मेरे इस सेटअप का जो वेट है ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है, because मैं जितनी ज़्यादा भारी चीज़ अपने हाथ में पकड़े रहता हूँ मेरा जो थॉट प्रोसेस है वो उतना ज़्यादा ब्लॉक हो जाता है और ब्लॉगिंग करते वक्त आपको कई बार बहुत ज़्यादा सोचना पड़ता है। इसीलिए मेरी कम वेट की जो रिक्वायरमेंट है इसमें Gopro कैमरा और इसका जो ये जो पूरा सेटअप है ये बिल्कुल परफेक्टली फिट बैठता है। Gopro की दूसरी खासियत है ईज़ ऑफ यूज़। इस कैमरे को यूज़ करना बहुत आसान है। इस कैमरे में बस दो बटन्स हैं, एक सामने पुश बटन जिससे शूटिंग स्टार्ट हो जाती है, बाजू में एक स्टैंड बाय बटन है इससे आप कुछ सेटिंग्स भी कंट्रोल कर सकते हैं, और पीछे इसके एक टच स्क्रीन है जिससे आप पूरे कैमरे की फंक्शनलिटी को कंट्रोल कर सकते हैं। मोटी मोटी बात यह है कि ये कैमरा जब आपके हाथ में आता है आप आधे घंटे के अंदर अंदर इस कैमरे की पूरी फंक्शनिंग को सीख सकते हैं। Gopro की तीसरी खासियत है इसका स्टेबलाइजेशन। स्टेबलाइजेशन एक ऐसा फीचर है जो मेरे जैसे व्लॉगर्स के लिए बहुत काम का है, because हम लोग ज़्यादातर अपने videos on the move shoot करते हैं। अगर आप चलते चलते शूट कर रहे हैं, आप कैमरे से चलते चलते बात कर रहे हैं और आपका जो कैमरा है उसमें स्टेबलाइजेशन का फीचर नहीं है, तो आपके जो वीडियोस हैं उसमें काफ़ी ज़्यादा मूवमेंट होगा, वो काफ़ी ज़्यादा शेकी हो जाएंगे और ऐसे वीडियोज़ में व्यूअर्स का जो इंटरेस्ट है वो बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। तो इसीलिए अगेन स्टेबलाइजेशन एक ऐसा फीचर है जो Gopro के पूरे पैकेज को और अट्रैक्टिव बना देता है। Gopro की एक और खासियत ये है कि इसमें हम बहुत बढ़िया स्लो मोशन वीडियो शूट कर सकते हैं।
Gopro में आप वीडियोस को 120 फ्रेम्स पर सेकंड पे शूट कर सकते हैं। इसका सीधा मतलब ये है कि एक सेकंड का जो वीडियो फुटेज है उसको 120 स्टिल इमेजेस में डिवाइड किया जाता है, जिस वजह से आपको एक बहुत बढ़िया स्लो मोशन इफेक्ट GoPro से शूट किए हुए वीडियोस में मिलता है। हालांकि ये जो स्लो मोशन का फीचर है ये सिर्फ 1080p के रेजोल्यूशन में इस कैमरे में अवेलेबल है। 4K resolution में आप इस फीचर को यूज़ नहीं कर सकते, बट एनी how मैं जो वीडियो शूट करता हूँ वो 1080p के रेजोल्यूशन में ही शूट करता हूँ। हेंस ये एक और एस्पेक्ट है जिसमें GoPro मेरी जो रिक्वायरमेंट है उसमें अगेन परफेक्टली फिट बैठता है। फिफ्थ जो इसका एस्पेक्ट है वो है इसकी वीडियो क्वालिटी। ये इतना छोटा सा कैमरा है, इतना छोटा सा इसका लेंस है, इसके बावजूद जो इसकी वीडियो क्वालिटी है इतने छोटे कैमरे के हिसाब से काफ़ी अच्छी है। मार्केट में कई सारे मिररलेस और डीएसएलआर कैमरास भी अवेलेबल हैं और अगर आप उनसे शूट करेंगे तो ऑफकोर्स उनकी जो वीडियो क्वालिटी है वो इससे थोड़ी ज़्यादा अच्छी आएगी। लेकिन आज तक मेरे जितने भी ट्रैवल लॉग्स रहे हैं, मेरे जितने भी वीडियोज़ रहे हैं, उनमें कभी भी वीडियो क्वालिटी को लेकर मेरे किसी भी व्यूअर ने कंप्लेंट नहीं की है, इसलिए मुझे कभी ज़रूरत महसूस नहीं हुई इस कैमरे से अपग्रेड करने की। ऑडियो को लेके कई बार ज़रूर कुछ लोगों ने बीच में कंप्लेंट की थी, लेकिन वीडियो क्वालिटी को लेके आज तक व्यूअर्स ने कोई कंप्लेंट नहीं की है। अगर आप मेरे चैनल को स्टार्टिंग से देख रहे हैं, आपने अब तक के मेरे सारे ट्रैवल लॉग्स देखे हैं, तो मुझे प्लीज़ कमेंट करके ये ज़रूर बताइए कि अब तक जो मेरे चैनल की जो वीडियो क्वालिटी थी वो आपको कैसी लगी और क्या आपको लगता है कि इस कैमरे से मुझे किसी और दूसरे कैमरे पर अपग्रेड करना चाहिए। तो ये थे GoPro के कुछ अच्छे फीचर्स। अब बात करते हैं इसके कॉन्स के बारे में, इस कैमरे के कुछ ऐसे एस्पेक्ट्स के बारे में जो शायद आपको पसंद नहीं आएंगे। GoPro के साथ एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है कि आप कैमरे में इस माइक को डायरेक्टली कनेक्ट नहीं कर सकते हैं और आपको उसके लिए ये अडाप्टर यूज़ करना पड़ता है। जब मैंने GoPro कैमरा ख़रीदा था तो मैंने बहुत सारे लोकल अडाप्टर्स को यूज़ करने की कोशिश की, लेकिन GoPro ने बड़ी स्मार्टली इस कैमरे को ऐसा डिज़ाइन किया है कि GoPro कंपनी का जो अडाप्टर है उसके अलावा कोई भी अडाप्टर इसमें काम नहीं करेगा। और ये जो अडाप्टर है, इतना छोटा सा अडाप्टर, ये काफ़ी महंगा है। जब मैंने इसको परचेज़ किया था इसकी जो प्राइस थी I think five thousand थी, अभी भी ये मार्केट में अराउंड फोर थाउजेंड में अवेलेबल है। तो ये एक GoPro का बहुत बड़ा ड्रॉबैक है कि GoPro में आप डायरेक्टली माइक को कनेक्ट नहीं कर पाते हैं, आपको एक अडाप्टर खरीदना पड़ता है जो काफ़ी कॉस्टली है। दूसरा जो फीचर है जिसको मैं GoPro में बहुत मिस करता हूँ वो है इसमें फ्लिप स्क्रीन का ना होना। जिस कैमरा में फ्लिप स्क्रीन होता है वो मेरे जैसे व्लॉगर्स के लिए बड़ा काम का होता है, because आप वीडियो को शूट करते वक्त उस स्क्रीन में एग्जैक्टली देख पाते हैं कि किस तरीके का वीडियो शूट हो रहा है। हालांकि इतने छोटे से कैमरे में ये एक्सपेक्ट करना कि फ्लिप स्क्रीन हो ये थोड़ा सा इम्प्रैक्टिकल है, बट अगेन अगर GoPro किसी तरीके से इस फीचर को इस कैमरे में इंट्रोड्यूस कर देता तो और ज़्यादा अच्छा होता। तीसरा इस कैमरे का जो एक नेगेटिव एस्पेक्ट है वो है इसकी बैटरी लाइफ। इस कैमरे को यूज़ करते हुए मुझे दो साल हो गए हैं। अभी करंट में जब मैं 1080p resolution में इससे शूट करता हूँ तो मुझे 45 से 50 मिनट का बैटरी बैकअप मिलता है। अगर आप 4K पे शूट करते हैं तो आपका बैटरी बैकअप और कम हो जाएगा।
हालांकि इसको चार्ज करना बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है और आप किसी पावर बैंक की मदद से बड़ी आसानी से ऑन the move भी इसको चार्ज कर सकते हैं, बट स्टिल जो इसकी बैटरी लाइफ है अगर थोड़ी सी और ज़्यादा होती तो मे बी इसको यूज़ करने में और ज़्यादा मज़ा आता। चौथा एस्पेक्ट जो GoPro के बारे में मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है वो है इसकी कलर डिटेलिंग। GoPro से जब हम वीडियो शूट करते हैं उसके बाद एडिटिंग में मुझे बहुत ज़्यादा कलर ग्रेडिंग करनी पड़ती है। इन दो वीडियोस को देखिए, इसमें एक वीडियो जो है ये बिल्कुल रॉ फुटेज है जो GoPro से निकला है और दूसरा है आफ्टर एडिटिंग जो मैंने कलर ग्रेडिंग की है उसके बाद, दोनों में डिफरेंस आपको क्लियर दिख रहा होगा। अगर मैं अपने कैनन का ये जो मिररलेस कैमरा है इससे शूट करता हूँ या फिर आप कैनन के और भी डीएसएलआर कैमरा से उनसे शूट करते हैं तो उनमें कलर डिटेलिंग गजब की आती है और आपको एडिटिंग में बहुत ज़्यादा कलर ग्रेडिंग नहीं करनी पड़ती। बट अनफॉर्चुनेटली GoPro में मुझे ये करनी पड़ती है, जिस वजह से एडिटिंग में और फिर उसके बाद वीडियो को एक्सपोर्ट करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता है। एक और पांचवा जो बड़ा एनोइंग एस्पेक्ट GoPro के बारे में है, इसमें जो रिलायबिलिटी है उसका एक छोटा सा इशू। जब आप वीडियो शूट करने के लिए इस बटन को प्रेस करते हैं तो कई बार ये कैमरा हैंग हो जाता है। हालांकि ये 10 में से सिर्फ एक बार होता है, लेकिन जब ऐसा होता है तो फिर आपको इसकी बैटरी को इसके स्लॉट में से निकाल के रीइंसर्ट करना पड़ता है। अब आप समझ सकते हैं कि ये पूरा setup है, setup को खोला, बैटरी निकाली, रीइंसर्ट किया, इसमें कितना टाइम लगेगा। इतने टाइम में कई बार हमारे कुछ मूवमेंट्स, कुछ बहुत स्पेशल मूवमेंट्स जो हम कैप्चर करना चाहते हैं वो निकल जाते हैं। तो ये एक प्रॉब्लम GoPro में है जिसको GoPro अभी तक रेक्टिफाई नहीं कर पाया है। हालांकि GoPro में काफ़ी सारे अपडेट्स आ चुके हैं जब से मैंने ख़रीदा है तब से अब तक, लेकिन ये वाला जो इशू है जिसमें 10 में से एक बार कभी-कभी ये कैमरा हैंग हो जाता है, इसको GoPro अभी तक ठीक नहीं कर पाया है। सिक्स्थ और आखिरी पॉइंट जो मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा वो है लो लाइट में इसका परफॉर्मेंस। जब आप इस कैमरे से लो लाइट कंडीशंस में शूट करते हैं, अंधेरे में शूट करते हैं, तो जो इसकी कैमरे की इसकी जो वीडियो क्वालिटी है ये बहुत ज़्यादा डिग्रेड हो जाती है, जो वीडियो है वो काफ़ी ज़्यादा ग्रेनी हो जाता है। हालांकि अगर आप थोड़ा सा स्मार्टली शूट करें, शूट करते वक्त लाइट के सोर्स का थोड़ा ज़्यादा ध्यान रखें और अच्छे से एडिटिंग में कलर ग्रेडिंग करें तो ये जो कमी है इसको आप कुछ हद तक ओवरकम कर सकते हैं। लेकिन फिर भी लो लाइट का जो इसका परफॉर्मेंस है वो बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो ये एक एस्पेक्ट है जो अगर GoPro थोड़ा सा इम्प्रूव कर लेता तो इस कैमरे को यूज़ करने में और ज़्यादा मज़ा आता। तो ये थे GoPro को यूज़ करने के कुछ फ़ायदे और कुछ नुकसान, कुछ अच्छी बातें और कुछ बातें ऐसी जो शायद आपको पसंद नहीं आई होंगी। बट मैंने आपको जितने भी पॉजिटिव और नेगेटिव एस्पेक्ट्स इस कैमरे के बारे में बताए उन सबको जब मैं सम अप करता हूँ तो मेरे लिए ये अभी भी मेरा फेवरेट कैमरा है। इन नियर फ्यूचर अभी हाल फिलहाल इसको अपग्रेड करने का मेरा कोई इरादा अभी नहीं है। ऑफकोर्स अगर आपको मेरे वीडियोस की क्वालिटी पसंद नहीं आएगी तो मे बी मैं अपग्रेड करने के बारे में सोचूंगा, बट अभी हाल फिलहाल ये मेरा फेवरेट कैमरा है। मेरा कैमरा और इसके अलावा जितने भी मेरे गैजेट्स हैं जिनको मैं यूज़ करता हूँ, इन सभी की लिंक्स आपको मेरे हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस वीडियो के भी डिस्क्रिप्शन में आपको सारी लिंक्स मिल जाएंगी।
अगर आप कैमरा ख़रीदना चाहते हैं या इनमें से किसी चीज़ को ख़रीदने के बारे में सोच रहे हैं तो आप मेरी लिंक पे क्लिक करके उसको ख़रीद सकते हैं। मेरी लिंक पे क्लिक करने से आपको जो कॉस्टिंग है वो उतनी ही आएगी, लेकिन मेरा थोड़ा सा फ़ायदा हो जाएगा और थोड़ा सा कमीशन मुझे मिल जाएगा। एक और बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये कि मैंने इस वीडियो में आपको GoPro Hero 7 के बारे में बताया है। GoPro 7 के बाद इस वक्त मार्केट में GoPro 8, GoPro 9 and I think GoPro 10 भी बहुत जल्दी लॉन्च होने वाला है। अगर आप कैमरा खरीदने के बारे में सोच रहे हैं तो ये ज़रूरी नहीं है कि आप सीधा GoPro का लेटेस्ट मॉडल ही ख़रीदें। जब मैंने अपना दूसरा GoPro 7 ख़रीदा उस वक्त तक मार्केट में GoPro 8 और GoPro 9 आ चुके थे, लेकिन मेरी जो रिक्वायरमेंट्स थी उसमें GoPro 7 फिट बैठ रहा था। एंड जब GoPro का कोई नया मॉडल मार्केट में लॉन्च हो जाता है, जो जो पुराने मॉडल्स हैं उनकी प्राइस थोड़ी कम हो जाती है। इसीलिए अगर आप GoPro खरीद रहे हैं तो ब्लाइंडली नया मॉडल मत खरीद लीजिए, पहले आपकी जो रिक्वायरमेंट्स है वो डिसाइड करिए और उसके बेसिस पे आप कोई सा मॉडल चूज़ करिए। तो ये था आज का वीडियो जिसमें मैंने आपको मेरे पूरा जो vlogging setup है उसके बारे में बताया। अगर आप मेरे ट्रैवल व्लॉग्स को स्टार्टिंग से फॉलो कर रहे हैं तो आप देखते होंगे कि जब मैं अपनी मदर के साथ ट्रैवल कर रहा हूँ तो मेरे काफ़ी सारा वीडियोस कार के अंदर शूट होते हैं। इसीलिए अगला वीडियो जो मैं बनाने वाला हूँ उसमें मैं आपको बहुत डिटेल में बताऊँगा कि मैं अपने कार के अंदर जब मैं ड्राइव करता रहता हूँ, जब हम ट्रैवल करते रहते हैं तो मैं किस तरीके से वीडियोज़ को शूट करता हूँ। तो आज का वीडियो यहाँ पे ख़त्म करते हैं। अब आपसे मिलता हूँ मैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय। एक और बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ वो ये, एक चेक वन टू, अबे check one two three, check one two three, check one two three, check one, check one two three, check one two three, check one two three, check one two three.